का स्वागत है Railway Dreamer's में। फ्रेंड्स, कल राज्यसभा में एक हमारे एमपी के द्वारा क्वेश्चन पूछा गया था कि रेलवे में अभी कितने सीट्स खाली है या कितने रिक्तियाँ खाली है या उनको भरने के संबंध में क्या-क्या प्रोसेस की जा रही है, ये सब के बारे में क्वेश्चन किया गया था। तो रेल मंत्रालय का एक OFFICIAL जो राज्यसभा में पेश किया गया है वो उत्तर आया है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग देख लेते हैं कि रेलवे मंत्रालय ने क्या आंसर दिया है। हालांकि ये कुछ एक दो महीने या तीन महीने पहले भी यही जवाब उन्होंने दिया था। उन्होंने पीछे वाले जो अभी एक LAKH VACANCY GROUP D की और चौंतीस हज़ार VACANCY जो इसकी होती है एनटीपीसी, उन्हीं के बारे में बखान करके रखे हैं। तो अभी भी यही किया है। फिर भी चलिए देख लेते हैं क्या क्वेश्चन था और उनके रेलवे ने क्या जवाब दिया है। इससे पहले दोस्तों हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक शेयर से हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों देख लेते हैं। आप देख सकते हैं भारत सरकार रेल मंत्रालय राज्यसभा सत्रह तीन दो हज़ार तेईस के अतारांकित प्रश्न संख्या दो हज़ार बहत्तर का उत्तर। भारतीय रेलवे में अराजपत्रित कर्मचारियों की कमी। श्रीमती प्रियंका चतुर्वेदी ने पूछा था, क्या रेल मंत्री यह बताने की कृपा करेंगे कि, क्वेश्चन ये है दोस्तों, क्या ये सच है कि रेलवे वर्तमान में रिक्त पड़े थ्री पॉइंट वन टू LAKH अराजपत्रित पदों की कमी का सामना कर रहा है? क्वेश्चन नंबर दूसरा था, यदि हाँ तो तत्व संबंधी ब्यौरा क्या है? यदि नहीं तो देश भर में रिक्त पड़े अराजपत्रित पदों की ZONEWISE संख्या कितनी है? और सरकार द्वारा देश भर में भारतीय रेलवे में अराजपत्रित पदों को भरने के लिए क्या कदम उठाया जा रहा है? तो चलिए दोस्तों उनका जो उत्तर आया है वो देख लेते हैं कि रेलवे संचार एवं इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी क से घ विवरण सभा पटल पर रख दिया गया है। तो देखिए अब क्या रखा है इन्होंने। भारतीय रेलवे में अराजपत्रित कर्मियों की कमी के संबंध में दिनांक सत्रह तीन दो हज़ार तेईस को राज्यसभा में श्रीमती प्रियंका चतुर्वेदी के अतारांकित प्रश्न संख्या दो हज़ार बहत्तर के भाग क से घ के उत्तर के संबंध में विवरण। तो देखिए दोस्तों, उन्होंने क से ग एक दो दो हज़ार तेईस यानी एक फरवरी दो हज़ार तेईस की स्थिति के अनुसार रेलवे में अराजपत्रित रिक्तियों पदों का जोनवार विवरण ऐसे दिया है दोस्तों। तो आप देखिए मध्य में ये मेनली ग्रुप सी और GROUP D दोनों मिला के है दोस्तों। तो अभी जो जेई है, एलपी टेक्नीशियन, ये जितने भी है सारा चीज़ मिला के, और इसमें अभी जो चल रहे हैं भर्ती प्रक्रिया एक दो हज़ार उन्नीस एन टी पी सी और आर आर सी एक दो हज़ार उन्नीस GROUP D, ये जोड़ी हुई है दोस्तों। तो यहाँ मध्य रेलवे यानी सेंट्रल रेलवे मुंबई का अट्ठाईस हज़ार छः सौ चौवालीस पद रिक्त है। पूर्वी तट यानी ईस्ट कोस्ट का आठ हज़ार दो सौ एट्टी नाइन पद रिक्त हैं। पूर्व मध्य यानी ईस्ट सेंट्रल रेलवे यानी हाजीपुर का चौदह हज़ार छः सौ छः पद, पूर्व का ईस्टर्न का तीस हज़ार छः सौ इक्यानवे पद, मेट्रो में यानी मेट्रो जितना भी कोलकाता दिल्ली मेट्रो है सब मिला के ग्यारह सौ चार पद। उत्तर मध्य यानी नॉर्थ सेंट्रल यानी प्रयागराज में अठारह हज़ार दो सौ सिक्सटी नाइन पद। पूर्व उत्तर ईस्ट नॉर्थ ईस्ट आप कह सकते हैं चौदह हज़ार एक सौ अठारह। पूर्वोत्तर सीमा फ्रंटियर रेलवे जो है आपका गुवाहाटी वाला वो सोलह हज़ार एक सौ अड़तालीस। आगे देखिए दोस्तों उत्तर यानी नॉर्दर्न रेलवे में लगभग उनचालीस हज़ार तीन सौ उनचालीस, उत्तर पश्चिम रेलवे में पंद्रह हज़ार एक सौ छियासठ, दक्षिण मध्य रेलवे यानी सिकंदराबाद वाला जो सेक्शन है उसमें सोलह हज़ार छः सौ छत्तीस, दक्षिण पूर्व मध्य साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे यानी बिलासपुर जिसको हम लोग कहते हैं सात हज़ार नौ सौ सड़सठ, दक्षिण पूर्व में साउथ ईस्टर्न में आपका अठारह हज़ार चौरानवे, दक्षिण में बाईस हज़ार एक सौ अट्ठाईस, पश्चिम दक्षिण पश्चिम में छः हज़ार सात सौ चौंतीस, पश्चिम मध्य में ग्यारह हज़ार पाँच सौ उनचालीस, पश्चिम में तीस हज़ार छः सौ सड़सठ। कुल दिया गया है दोस्तों तीन लाख तीन लाख एक सौ उनहत्तर। और अन्य क्या है जैसे वर्कशॉप वर्कशॉप ये सब जोड़ के लगभग आपका बारह हज़ार सात सौ छब्बीस मिला के तीन लाख बारह हज़ार आठ सौ पंचानवे रिक्त पद है। इसमें देखिएगा आप सबसे ज़्यादा जो भर्ती है वो नॉर्दर्न रेलवे में है उनचालीस हज़ार उनचालीस हज़ार तीन सौ उनचालीस। तो अगर हम मान लेते हैं कि तेरह थ्री पॉइंट वन टू LAKH में से अगर एक लाख एक लाख और चालीस हज़ार हम मान के चलते माइनस भी कर देते हैं तो लगभग एक लाख साठ हज़ार रिक्त पद ग्रुप सी GROUP D और नॉन गजेटेड जो सेक्शन इंजीनियर होते हैं इनको लेकर खाली। तो यही क्वेश्चन बार बार उठता है कि आज ये जो VACANCY चल रही है 2019 की VACANCY है और इसके बाद अभी भी इतनी सारी वैकेंसियाँ खाली हो चुकी है जिसका उनके पास कोई ब्यौरा नहीं है। इससे पहले भी उन्होंने यही ब्यौरा दिया था और अभी भी वो यही ब्यौरा दे रहे हैं।
तो कब तक ये VACANCY आएंगी, क्योंकि आप देख रहे हैं कि अब क्योंकि अगले साल चुनाव भी है, तो इस बार उन्होंने पाँच साल बाद उन्होंने एनटीपीसी और GROUP D का प्रोसेस इतना फास्ट किया है कि भाई जल्दी जल्दी हमें ख़त्म करना है। तो इन्होंने अभी तक चार पाँच साल हो गए, लेकिन इन पदों को भरने के लिए कोई NOTIFICATION जारी नहीं किया है। आप जानते हैं कि लास्ट ALP TECHNICIAN आया था 2018 में, उसके बाद आपका JE 2018 में, सेक्शन इंजीनियर तो उससे पहले से बंद था। तो इतने सारे RPF SI भी उसी समय का बात है। तो इतने साल हो गए हैं कोई VACANCY नहीं आई है। तो इसके बारे में इन्होंने ठीक से पहले भी जो दावा किया था आज भी वही कर रहे हैं। तो देखिए घ नंबर क्वेश्चन का आंसर उन्होंने दिया है, रिक्तियों का होना और उन्हें भर भरा जाना एक सतत प्रक्रिया है और इन्हें आवधिक रूप से परिचालनिक आवश्यकता को रेलवे द्वारा भर्ती एजेंसी को मांग पत्र देकर भरा जाता है। लेवल वन की एक लाख तीन हज़ार। देखिए रिक्तियों के पूर्ववर्ती अधिसूचना के अंतर्गत भर्ती प्रक्रिया को अंतिम रूप दिया जा रहा है और समूह ग की रिक्तियाँ लेवल वन को छोड़कर के लिए वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस तक सैंतीस हज़ार एक सौ पैंतीस, यानी जो में ये है MI की थी और NTPC वाली, ये दोनों मिला के सैंतीस हज़ार एक सौ पैंतीस हो रही है। तो सैंतीस हज़ार एक सौ पैंतीस, तो ये लोग अभी भी आगे का ही लेके चल रहे हैं, जबकि इतनी सारी वैकेंसियाँ खाली है। तो इन्होंने इसके बारे में अभी भी सही तरीके से कुछ भी नहीं कहा है। तो चलिए दोस्तों एक और नोटिस आया है, देख ले तो उसको, उसमें क्या उन्होंने कहा है। देखिए दोस्तों एक और नोटिस में जो कि लोकसभा में पंद्रह तीन दो हज़ार तेईस को प्रश्न पूछा गया था स्टेशन मास्टर की भारी कमी के बारे में, कुंवर दानिश अली ने यह पूछा था। उनका क्वेश्चन ये था कि देश में रेलवे स्टेशनों पर स्टेशन मास्टर की भारी कमी है, यदि हाँ तो इसके कारण सहित तत्वबोधी ब्यौरा दीजिए। स्टेशन मास्टर की भर्ती के लिए सरकार द्वारा क्या कदम उठाए जा रहे हैं, इनकी रिक्तियां कब तक भरी जाएगी, रेलवे द्वारा विज्ञापित रिक्त पदों की संख्या कितनी है और उक्त रिक्त पदों पर कब तक भर्तियां की जाएगी, क्या रेलवे ने समूह घ और समकक्ष पदों को समाप्त कर दिया है, यानी क्या रेलवे GROUP D को समाप्त कर दिया है, यदि हाँ तो इसके कारणों सहित ब्यौरा दें। तो उसके आंसर में उन्होंने ये दिया है दोस्तों कि स्टेशन पदों के कुल स्वीकृत पद इकतालीस हज़ार आठ सौ चौरासी हैं, ऑन रोल अभी जो ड्यूटी में है वो छत्तीस हज़ार पाँच सौ इकतीस है और पाँच हज़ार तीन सौ तिरपन जो है वो पद खाली हैं।
आगे इन्होंने कहा है कि सभी कोटियों में स्वीकृत पदों की संख्या वास्तविक परिचालनिक व्यवस्था के अधिक होता है, क्योंकि इसमें लीव रिजर्व और रोस्ट गिवर का तत्व शामिल होता है, जो साक्षरता कोटि से तीस से साढ़े बारह तक घटती बढ़ती रहती है। यानी कुछ ज़्यादा लेके रखते हैं लोग ताकि ये जो रोस्टर वोस्टर देते हैं वो मैनेज कर पाएँ। और उन्होंने ये भी कहा है कि ग से लेकर घ तक पदों का रिक्त होना और रिक्तियाँ, जो पहले नोटिस में उन्होंने कहा था कि भरना एक सतत प्रक्रिया है, अभी छः हज़ार आठ सौ पैंसठ भर्तियों का प्रक्रिया चल रहा है स्टेशन मास्टर में। और एक और चीज़ यहाँ देखिएगा, अभी पाँच हज़ार तीन सौ तिरपन रिक्तियाँ हैं, यानी जब नेक्स्ट टाइम में रेलवे ये स्टेशन मास्टर की रिक्तियाँ आएगी तो पाँच हज़ार तीन सौ तिरपन तो अभी खाली है, तो ये भर्ती तो रह गई, यानी एक बड़ी संख्या में स्टेशन मास्टर की भर्ती होने वाली है। और क्या उन्होंने अंगों का क्वेश्चन का आंसर दिया है कि रेलवे GROUP D की पद को समाप्त नहीं किया गया है, बस उसका नाम बदला गया है, उसको अभी ग्रुप सी में डाल दिया गया है लेवल वन के तौर पर। तो चलिए दोस्तों, यही था, यही जानकारी देना था, और आगे जो भी नोटिस आएंगे इसके बारे में हम लोग बात ज़रूर करेंगे। तो तब तक के लिए दोस्तों thank you.